तिन्से तून सा कलमाय मनुन खून होने चे घटने अथामलेत का पोक्सो सार के कठोर काईदे आमलात आले मनुन काईद दूराचारीन से विचार बदल लेत का काईदे अनुसार आपन आरोपिन ना केवल कठोर शिक्षा देऊ शकतो या और आडा घालू शकत नहीं या साड़ी सिस्टम मदलना अत्यवश्चक है राजस्तार विधा सबेतील दोन वर्षा पूर्वीचा भाषन बाजबाद से नेते तथा राजस्तान से माजिक गुरुह मंत्री कटारिया यानि पेपर फुटी प्रकरणा बाबत सभा गुरुहात बोलतारा भावुखोद शिक्षणाचा बाजारी करना और केलिल वक्तव्य सोशल मीडिया और आता दोरजार चुवीस वधे वाइरल होतो है कोई चिंता की बात बात नह ceux दूबना है प्रदेश को दूबेंगा मतलब दस वरस में चाया मेरे सर्कार रही हो चाया आप की रही हो किसी मैं स्वें शिक्षामन्चियू अपरादि होंगा प्रादी होगा कोई चिंता की बात नहीं लेकिन आप कम से कम इन 10 सालों से इन जि बिमारी इन व्योसाईयों के थ्रू चली है, मैं और आप पेपर आउट करेंगे, पेपर लगँगा पांथ लाग दे दूगा, आट लाग दे दूगा, मैं क्या दो करोड़, पांच करोड़, आठ करोड़ दे सकता हूं क्या भाँ, ये सारे के सारे जो पैसे देने वाले बड कारी की जड़, अगर मार करना चाहते हैं तो यहां करो, तब तो जा करके इसको कोई रोक सकोगे, बाकी से केवल मन को संतुष्ट करने का काम करो, तो ये राजस्तान के उस गरीब बच्चे के साथ न्याय नहीं होगा, जो बड़ी मुश्खिल चे पढ़ता है, अपने घर म बुड़े माब आपको भूगे मार के भड़ता है, और उसके बाद परिक्षा के लिए जाता है, रोता वागन लोटता है, क्या दुख नहीं होता है, हम लोगा के मन में कोई रहम नहीं है, क्या आखिर रोज बच्चे का क्या होगा, जो अपनी बड़ी पीड़ा के साथ पास में है, आपने सारी सरकारी नोक्रियों को बेज दिया, मैं बहुत कड़वासत बोलना हूँ, आज जो पिछले आठ साल में नोक्री में लगे ना, उन सब का भी पोश्टमाटम करा आपको लगे आदा फटी मामना निकलेगा, कोई है नहीं, कोई सोचने वाला है इस पर कि आफिर उसके दर्द को कौन जानेगा, हैना जिस प्रकार से हमने परिक्षा के माद्यम से इन पैसे वाले लोगों को उतार करके सारे के सारे उन गरीबों की आसाओं के उपर पानी फेर दिया, रात और दिन पढ़ता है, पूख का प्यासा पढ़ता है, गर बेज़ करके खेट बेज़ करके पढ़ता है, लेकिन जब उसका सेलेक्षन नहीं होता तो जहर खाके मरता है, कोई स्पीडा को समझने के लिए तैयार नहीं है, और हम इस कानून को लाकर के दुनिया को बताना चाहरे हैं, कि हमने इतना बड़ा कानून कर दिया, इस कानून से कुछ भी नहीं होगा, मैं आज आपको कहरा हूँ, यह जो आपने नए प्रावधान जोड़े हैं, मैं सोचता हूँ कि मुझे कुछ बोलने की इच्छा नहीं, मुझे बहुत दुख है इस बात का, क्या होगा यह, किस तरह की गेंग पालनी है उन्हें, मैं उस दिन भी पूछा था, क कि मैंने काई यह, शिक्षा संकुल पे है, जिन लोगों को ड्यूटी पे लगाया, इसको लगाने वाला दोशी कौन है, जिसके कारण से पेपर काट करके निकाल लिया, यह तो ठीक है, भाग्या हमारा अच्छा था, कि सवाई मादौपुर की घटना खुट गी, और S.O.G क उसमें हाथ में लग करके कुछ केस लग गया, अगर वो केस नहीं लगता, तो आज आपके सारी नोगरी पर, इन सब बड़े-बड़े दलालों के स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, और मेरा गरीब का बच्चा अपने घर लोटके जाता है, क्या दुर्भा किया और इस कारण से केवल इसके लिए खुश मत हो जाओ, कि हमने कानून बहुत सक्त बना दिया, इतले अपरादी रुख जाएगा, नए, सिस्टम को बदलना होगा, यह परिक्षा का सिस्टम चेंज करना होगा, मैं सोचना हूँ कि क्या हम इतने अकल बंद बैठे हैं, क्या इ कि पेपर हारे राजस्थान में 20 लाख बच्चों को दिया जाए, क्या इसका कोई अल्टरनेट नहीं हो सकता, इसका अल्टरनेट सोचना चाहिए कि हम परिक्षा को टूड़े टुड़े में कैसे कर सकते हैं, जिले के अनुसार पेपर ने, एक नहीं हम 25 पेपर बना सकते है कौन से सेंटर पर कौन सा पेपर जाएगा, कुछ तेह नहीं करेगा कौन सा जाएगा, और हम जो इच्छा होगी वो सेंटर पर पेपर बेजेंगे, और ये जितने भी प्राइवेट स्कॉलेजों में आपने सेंटर बना रखें, उनको बंद करो, इनको तुरंत बंद करिए आपका वो जान करेगा, आपका वो अधिगारी आएगा, आपने कहा भी शेशन जच्च के नीचे इंडियुक्ति नहीं होगी, इसके अलग से कोट होगा, बहुत अच्छी बात है, प्रोविजन जो आपने डाले हैं, वो स्वागत ही होगे, स्वागत करता हूँ, पर इन प लिक्षा के मंदिर को ब्रष्टाचार की भटी में जलाकर खाक कर दिया, दुर्बाग गहमारा, जहां से कोई आशा की किरन दिखती थी उस गरीब को, कि चलो मैं अपनी मेहनत से आगे बढ़ जाओंगा, लेकिन अब वो निराशा में आ गया है, उसको लगा कि आप कोई र करके हैं, और तुरंद उस पर ध्यान करना चाहिए, कानून 302 का बना हुआ है, क्या मर्डर रुग गया है, आप भी जान रहे, रोज के रोज पोक्सो कोट में आजीवन कारावा सुरा क्या विविचार रुग गया है, अपरादी को दंड मिल सकता है, अपराद बंद नहीं खाता खुलवा कर देश के परदानमंती में सारा खाता बेनिफिट उसका सीधा खाते में डाला, बैमानों को चोट लगी नहीं लगी, उस तरफ अपना दिमाग पचाओ, उस तरफ अपना दिमाग लगाओ, किस बीमारी का इलाज कहा है और कैसे हो, इस बारे में चिंता करन नीचे से, क्या चीज़े यार, भगवान ने क्या लक्ष्मी वहीं बरसा ही है, और जो वाकी संसा है, उसका कारण यह है, कि हमने अपनी दुकान को इतने कमजोर कर दी है, कि जहां बच्चे अच्छी तरफ से शिक्षा लेकर के, हम जैसे गरीब पढ़कर के यहां आगए, और इस कारण से मेरी बहुत बीन प्राठना है, इस बिमारी का इलाज से यह बच्चे को कानून से नहीं होगा, कानून के लागा होगा, और उसमें आपका रहे धन्यवाद,